दर्भंगा में कुरोना का कोहराम जारी लगातार हम आपको अपने चैनल के माध्यम से कुरोना की तमाम छोटी बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं इसलिए अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबस्काइब करें और प्रेस करें बेल आइकन पाक के हर खबर पहुंचे सबसे पहले आप तक DMCH में 460 सेंपल की जांच में 45 पॉजेटिव दर्भंगा में आज 18 कुरोना पॉजेटिव मिले हैं जिसमें 12 शहरी छेतर के हैं राज्य सरकार के निर्देश के बाद कुरोना मरीज को इलाज के लिए बाहर रेफद नहीं किया जाएगा DMCH में 100 बेट को कुरोना मरीजों के लिए निर्धारित किया गया है मातर छे बेट का आईसूलेशन जिसमें सभी सुविधाएं वेंटिलेटर के साथ उपलग दे दर्भंगा में अभी तक लॉकडाउन की संभावना नहीं देखी जा रही है आईस दर्भंगा में एक विधान पारसद और एक वरिष्ट डॉक्टर के साथ 18 कुरोना मरीज मिले है DMCH के परदाने चारे ने बताया कि 460 सेंपल की जाच की गई थी जिसमें से 45 positive मरीज मिले जिनमें दर्भंगा के इलाबा अन्य जिलो के मरीज भी थे वही DMCH के अधिक्षक ने बताया कि आज दर्भंगा में 18 कुरोना positive मिले हैं जिनमें 12 शहरी छेतर के हैं उन्होंने बताया कि अब कुरोना मरीज को इलाज के लिए बाहर रेफर नहीं किया जाएगा DMCH में 100 बेड को कुरोना मरीज के लिए निर्धारित किया गया है राज्य सरकार के निर्देश के अनुरूप यह निर्ने लिया गया है जिन बेडों पर ऑक्सीजन पाइप लाइन नहीं है वहां सिलेंडर से ऑक्सीजन सप्लाई की जाईगे वहीं 6 बेड का आइसोलेशन है जिसमें सभी सुविदाएं वेंटिलेटर के साथ उबलब्ध है सुत्रों के माने आई जो केस आया है उसमें एक दुलहा दुलहन और दुलहा के पिता भी कुरोणा पॉजिटिव पाए गए है हाल ही में इनकी शादी हुई थी जिसको लेकर शहरी छेतर में हरकंप मचा हुआ है गल्वी एक कुरोणा पॉजिटिव मेरीज की यहां मौत हुई है फिर भी लोग मास्क के उपयोग में कोताही बरत रहे हैं दिहाती छेत्रों में तो 90% लोग मास्क का उपयोग नहीं कर रहे हैं जबकि शहरी छेतर के भीतर भी मास्ट को लेकर उतनी तत्परता नहीं देखी जा रही है जिस तरह से दर्भंगा शहर में सरकों पे भीर और जाम देखने को मिल रहा है और शोसल डिस्टेंसिंग का धजिया हर जगा उराई जा रही है जिस तरह से यहां हर रोज चलाई जा रही है पर लोग जान बूच कर गल्दिया कर रहे हैं ऐसे में इस्थिती और बिगर सकती है ऐसे से इनकार नहीं किया जा सकता है वैसे अब आम लोगों की तरफ से लोगडाउन लगाए जाने की मांग उठने लगी है जिला परशासर ने भी कहा था बाट को लिखते हुए 13 जुलाई के बाद इस पर निन्य लिया जा सकता है लेकिन अभी तक लोगडाउन की संभाबना नहीं देखी जा रही है जिस तरह से यहां हर रोज पॉजिटिव केस बढ़ रहे हैं उससे से इस्थिती दिन परती दिन और खतरनाक होती जा रही है झाल